नमस्ते, इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे दो वर्ण वाले शब्द। यहाँ से हमारे शब्द स्टार्ट होते हैं। शब्द यहाँ से शुरुआत हो रही है शब्दों की। अभी तक हमने वर्ण पढ़े हैं, लेटर्स। ओके, अब लेटर के बाद क्या आता है, वर्ड्स आते हैं। इसी तरह हिंदी में वर्ड्स को हम शब्द बोलते हैं, ठीक है। तो शब्द सबसे पहले हम बिना मात्रा के शब्द देखेंगे, मतलब जिसमें कोई भी मात्रा नहीं है, ओके, जिसमें कहीं पर भी अ, आ, ई, ई का इस्तेमाल नहीं किया गया। अ तो सब में होता ही है, आ की मात्रा, ई की मात्रा कहीं भी नहीं है। और अभी हम दो वर्ण वाले शब्द सबसे पहले देखेंगे। और दो वर्ण वाले शब्द जब हम पढ़ लेते हैं तो हमारे लिए आगे पढ़ना और ज़्यादा इजी हो जाएगा। इसीलिए सबसे पहले हम दो वर्ण वाले शब्द देखेंगे बिना मात्रा के, ताकि सिर्फ हमारा लेटर की भी प्रैक्टिस हो और हम लेटर पहचानना भी सीख सीख सकें, वर्ण को हम अच्छी तरह से समझ सकेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं फल। ये जो है ये सारे ल से एंड होने वाले मैंने यहाँ तक लिए हैं। इसी तरह न से एंड होने वाले यहाँ तक लिए हैं, ओके। और ये र से एंड होने वाले वर्ड्स लिए हैं, ओके, ये सब। और फिर इधर जो कम है, जैसे ख से एंड होने वाले हैं, थ से एंड होने वाले, त से एंड होने वाले, स से एंड होने वाले और ब से एंड होने वाले, और यहाँ पर च से एंड होने वाले। तो इस तरह से हमने बाइफर्केट करके पढ़ना है। तो इससे क्या होगा कि बाइफर्केट करके मतलब अलग-अलग तरह से हम अगर इसका सेट ऑफ वर्ड बना के पढ़ रहे हैं तो क्या होगा कि हमारे लिए बहुत इजी हो जाएगा। जैसे कि हम राइमिंग बना के पढ़ रहे हैं, जैसे फल, चल, नल, तल। इससे क्या होगा कि एटलीस्ट ल तो क्लियर हो ही जाता है बच्चों का कि हाँ इसको हम ल बोलते हैं, ओके। और उसके आगे हम अलग-अलग वर्ण लगा रहे हैं। यहाँ इतना करने के बाद ल क्लियर हो गया। इस तरह से ना डिफरेंट डिफरेंट लेटर्स हमारे क्लियर हो जाएंगे अगर हमने इस तरह से सेट में पढ़ाई की तो। तो ये इसको हम इंग्लिश में राइमिंग बोलते हैं और हिंदी में तुकबंदी बोलते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है कि एकदम बहुत अच्छे से क्लियर हो जाते हैं लेटर्स और शब्द भी बहुत अच्छे से क्लियर हो जाते हैं। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं इसको आगे। फल, चल, नल, तल, जल, हल, मल, ओके। तो यहाँ पर हमारी आगे अलग वर्ण की प्रैक्टिस हुई और इधर ल की प्रैक्टिस हुई, ठीक है। तो हम इसको ल को अंडरलाइन कर सकते हैं, जिसके कारण हमें पता चलेगा कि ये ल है, ओके। दल, पल, टल, बल, छल, थल और कल। एक बात और यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ कि जब दो वर्ण को मिला करके जो चीज़ बनती है उसको शब्द बोलते हैं, दो या ज़्यादा से वर्ण को मिलाकर। बट उसके बाद एक और चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि इन दोनों लेटर को या इन दो वर्ण को हमने मिलाया तो उसका कोई ना कोई मीनिंग होना चाहिए, उसको ही हम वर्ड बोलेंगे या उसको ही शब्द बोलेंगे, जिसका कोई अर्थ निकलता है, जिसका कोई मीनिंग होता है। अगर मैंने यहाँ पर जैसे फल, चल, नल लिया है और बहुत इसके अंदर काफ़ी सारे आ रहे हैं, पर फॉर एग्जाम्पल रल, र ल रल, रल का कोई मतलब नहीं है, र ल रल, इसका कोई मीनिंग नहीं है, तो ये वर्ड नहीं है। वर्ड क्या है? जिसका कोई मीनिंग होता है वही वर्ड होते हैं, पर रल जो है वो कोई शब्द नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि उसका कोई मीनिंग नहीं है। और हिंदी के अंदर क्या होता है, जब हम कोई भी वर्ड लिखते हैं तो उसके ऊपर इस तरह से एक लाइन देते हैं, जैसे ब और ल, दो श-, दो लेटर को हमने शब्द में लिखा, तो ये हमें कैसे पता चलेगा कि ये शब्द है? इसके ऊपर हमें एक लाइन देनी है। ये हम जब लाइन देते हैं तो हमें क्या पता चलता है कि ये शब्द साथ में है। और अगर हमने देख, फॉर एग्जांपल हमने लिखा यहाँ पे पल, चल, ठीक है, और अगर हम इस तरह से साथ में लाइन दे देते हैं ना तो पल चल हो जाता है, जिसका कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर हम बीच में इस तरह से कट करते हैं और यहाँ पर पल लिखा और हमने यहाँ पर चल लिखा और हमने यहाँ सेपरेट लाइन दी और यहाँ पर भी सेपरेट लाइन दी है, तो इससे क्या पता चलता है हमें कि ये एक शब्द है और ये दूसरा शब्द है, ठीक है। तो लाइन देनी बहुत ज़रूरी है हिंदी के अंदर, ठीक है। हिंदी में जब तक हम ऊपर लाइन नहीं देते हैं तब तक हिंदी का कोई भी शब्द कंप्लीट नहीं होता है। ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं और इसका मीनिंग देख लेते हैं। फल मीन्स फ्रूट, जो हम खाते हैं फ्रूट्स। चल मीन्स चलना, वॉक करना। नल, नल मीन्स टैप, जिसमें से हम पानी लेते हैं। तल, तल मीन्स तलना या फिर फ्राई करना। जल, जल मीन्स वाटर, पीने वाला पानी, पानी का दूसरा शब्द जल होता है, सिनोनिम्स। देन हल, हल मीन्स कि प्लॉइंग जिससे करते हैं, खेत में हल जोतते हैं, जो जिससे खेती की जाती है, वो एक औजार होता है हल। मल, मल मीन्स कि हाथ मलना, और मल का मतलब गंदगी, कचरा भी होता है। फिर दल, दल का मतलब ग्रुप होता है, सम ग्रुप ऑफ पीपल जो होता है वो दल होता है। फिर पल, पल का मीन्स मोमेंट, मतलब जो uh, समय को जो हम काउंट करते हैं ना, वो पल। टल, टल मीन्स कि अवॉइड करना या हट जाना, टल।
बल, बल मीन्स ताकत, ओके, बल मीन्स ताकत। और छल, छल मीन्स किसी के साथ धोखाधड़ी करना, वो हुआ छल। छल मतलब चीटिंग, ठीक है, छल। थल, थल का मतलब होता है लैंड, हिंदी में लैंड को थल भी बोलते हैं, जमीन को थल भी बोलते हैं। फिर कल, कल का मतलब टुमारो। हिंदी में टुमारो और येस्टरडे दोनों के लिए कल का ही इस्तेमाल होता है, मीन्स बीता हुआ कल और आने वाला कल, ठीक है। तो येस्टरडे और टुमारो दोनों कल ही होता है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, फिर हम देखते हैं यहाँ तन, मन, जन, घन और ये धन। अगेन एक बार मैं यहाँ बता रही हूँ, मैंने पहले भी बताया था जिस समय मैं वर्ण बता रही थी कि ये घ है और ये ध है, इसको किस तरह पहचानना है। तो ध में यहाँ गोल होता है और घ में गोल नहीं होता है, ध में कट किया होता है और यहाँ पर कट नहीं किया होता है। कई बार आजकल के समय में देखती हूँ बच्चे लिखते हैं या लोग लिखते हैं ध को भी इसी तरह से कंप्लीट लिख देते हैं, बट ये रॉन्ग है। हमें यहाँ पर एक, या तो आप इस तरह से लिखिए ताकि ध ऊपर बाहर निकला है, या फिर आप उसको कट करके लिखिए, ठीक है। इसको ध बोलते हैं और इसको घ बोलते हैं, ध और घ में ये डिफरेंस है। फिर वन और बन, और ये जो है न से एंड होने वाले हैं तो हम इसे न न न न न और न न इस तरह से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इसका मीनिंग क्या होता है। तन, तन मीन्स बॉडी, ओके, हमारी जो बॉडी होती है उसको तन बोलते हैं। मन, मन मीन्स हमारा मन, हार्ट। देन आफ्टर जन, जन मीन्स लोग। और ध, ये घन है, घन मतलब बादल को घन बोला जाता है। और धन, धन मीन्स पैसा, मनी जो होता है उसको धन बोलते हैं, संपत्ति। वन, वन मीन्स फॉरेस्ट और बन, बन मीन्स बनना, okay, to make something that is called बन, ओके। और बन बिकम के लिए भी यूज़ किया जाता है और मेकिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है। और इसको जैसे पूरा अगर मैं बोलूँ तो बनाना मतलब some, to make something, okay. तो इस तरह से ये इसका मीनिंग था। अब हम आगे देखते हैं। क र कर, ख र खर, घ र घर, च र चर, ड र डर, न र नर, थ र थर, द र दर, प र पर, भ र भर, म र मर, व र वर, स र सर, ह र हर। ओके, तो कर यहाँ पर हम देखेंगे कि र से एंड होने वाले ये सारे वर्ड्स हम अभी पढ़ रहे हैं। तो हम इसको इस तरह अंडरलाइन करेंगे तो हमारा र का साउंड भी क्लियर हो जाता है। अब आ, इसका मीनिंग देख लेते हैं। कर कर मीन्स करना, कोई काम करना। खर, खर एक कोई एनिमल के लिए यूज किया जाता है, खर, खर वर्ड। घर, घर मतलब जिसमें हम घर में रहते हैं वो घर। चर, चर मीन्स चरना, ग्रेजिंग करते हैं एनिमल्स उसको चरना बोलते हैं हिंदी में। डर, डर मीन्स फियर, डर लगता है। ओके, नर, नर का मतलब आदमी। थर, थर थर कांपना जो होता है, थर थर कांप रहे हैं, इसलिए मैंने थर लिया यहाँ पर ताकि वो कभी आगे वर्ड आए भी तो वो इजीली पढ़ पाए बच्चे। दर, दर का मतलब दरवाजा। उसके बाद पर, पर बहुत इस्तेमाल होता है ये, जैसे कि यहाँ पर रख दो, ओके, पर इसके ऊपर। देन भर, भर मीन्स टू फिल, भरना, किसी चीज़ को फिल करना। फिर मर, मर मीन्स कि मर जाना, डेथ हो जाना। वर, वर हस्बैंड के लिए भी यूज़ किया जाता है। फिर सर, सर ये नॉर्मली S I R sir जो है इंग्लिश वर्ड है, पर हिंदी में भी सर इस्तेमाल किया जाता है काफ़ी, सर। और हर, हर मीन्स कि आ, किसी का दुख हर लेना, मतलब किसी की प्रॉब्लम सॉल्व करना। जैसे कि भगवान से हम हमेशा कभी प्रार्थना करते हैं कि हमारे दुख हर लो, ओके, वो वाला हर है, ठीक है, मतलब हमारे प्रॉब्लम सॉल्व करो, ठीक है। ये यहाँ पर भगवान के लिए खासकर हम लोग यूज़ करते हैं ये वर्ड। अब आ, ये हम आगे करेंगे, ख से एंड होने वाले वर्ड्स हैं ये, ख ख ख। चख, रख और नख। चख मीन्स किसी चीज़ को टेस्ट करना, रख मतलब रखना, to put something. Then after नख, नख मीन्स नाखून या नेल जो होता है वो नख। अब प थ पथ, ये ख जो है वो लेटर, ये काफ़ी प्रॉब्लम होती है बच्चों को लर्न करने में, तो इसकी प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है। ख ख ख बोलकर बार बार प्रैक्टिस करनी है और बार बार लिखना है। उसके बाद प थ पथ, र थ रथ, न थ नथ, ये थ से एंड होने वाले वर्ड्स हैं। पथ, पथ का मतलब रास्ता।
रथ, रथ का मतलब होता है जो घोड़े के साथ में चलाया जाता है, राजा लोग बैठते हैं उसके ऊपर, चैरियट, उसको हम बोलते हैं रथ। नथ मतलब एक नाक में पहनने का ऑर्नामेंट होता है, उसको हम नथ बोलते हैं। ओके, तो ये थ में भी कई बार बच्चों को प्रॉब्लम होती है, तो थ थ थ की प्रैक्टिस करवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, त से एंड होने वाले हम दो वर्ण वाले शब्द देखते हैं। ख त खत, म त मत, श त शत, छ त छत, ल त लत। खत, खत मतलब लेटर, मत मतलब दो चीज़ें होती हैं, मत मतलब नहीं भी होता है, मत जाओ मतलब मत जाओ मतलब नहीं जाओ, मत एक वो हुआ, और एक मत होता है वोट करना, ठीक है, आपका क्या मत है यहाँ पर, आपने मत दिया या नहीं दिया, ठीक है, तो वो मत मतलब वोटिंग। शत, शत का मतलब हंड्रेड होता है। देन छत, छत मतलब रूफ, अपने सर पे जो छत होती है, घर के ऊपर की छत, रूफ, ठीक है। और लत, लत का मतलब आदत, ओके, उसको हिंदी में लत भी बोलते हैं। उसके बाद अब हम स से एंड होने वाले आ, दो वर्ण वाले शब्द पढ़ेंगे। ब स बस, र स रस, न स नस, ठीक है। बस, बस का मतलब जो गाड़ी होती है, बहुत सारे लोग एक साथ जिसमें बैठ सकते हैं, बी यू एस बस इंग्लिश में बोलते हैं और वहीं हिंदी में भी बोलते हैं बस। फिर रस, रस का मतलब लिक्विड या जूस किसी चीज़ का, और नस जो है वो नर्व्स को बोला जाता है, जो हमारे बॉडी में नर्व्स होती है उसको हिंदी में हम नस बोलते हैं। अब हम च से एंड होने वाले वर्ड्स देख लेते हैं। च, च और च। स च सच, र च रच, न च नच। सच का मतलब होता है truth, S U C H such, English वाला सच नहीं है ये, सच का मतलब ट्रूथ होता है। देन आफ्टर रच, रच का मतलब बनाना होता है, ठीक है, कुछ मेकिंग करना, कुछ रचना, कुछ बनाना। नच, नच का मतलब डांस करना होता है। और अब हम पढ़ेंगे जब। अब ये एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि च और ज में भी बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं कि च क्या होता है कि यहाँ पर से इस तरह स्टार्ट किया जाता है और ज इस तरह स्टार्ट किया जाता है। तो ये जिसको मिरर इमेज की प्रॉब्लम होती है ना बच्चों को, जैसे कि ब, बी और डी, इसमें भी बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है। तो इसी तरह से च और ज में भी बच्चों को मिरर इमेज में कन्फ्यूज़न होता है। तो ये वो प्रोनाउंस करके समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि इसको च बोलते हैं जिसकी लाइन इधर से स्टार्ट होती है, और ज जो है इसकी लाइन यहाँ पर एंड होती है। तो ये दोन, ये दोनों चीज़ें बच्चों को क्लियर करनी बहुत ज़रूरी होती है, नहीं तो प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम होती है आगे। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। ब ब से एंड होने वाले दो वर्ण वाले शब्द। ब ब ब ब ब और ब। अ, ब, अब, क, ब, कब, ज, ब, जब, त, ब, तब, स, ब, सब, र, ब, रब। ओके, तो इस तरह से हमने इसको पढ़ा और अब इसकी मीनिंग देख लेते हैं। अब, अब मतलब अभी। ओके, नाउ. कब, कब मतलब व्हेन, कब हम ये काम कब करने वाले हैं, मतलब when, when we are going to do this. जब, जब का मतलब भी जब बारिश होगी तब फसल उगेगी, जब मतलब व्हेन अगेन। देन आफ्टर तब, देन मतलब जब बारिश होगी तब फसल उगेगी, तब। सब, सब मीन्स सारे लोग, ऑल, एवरीवन। और रब, रब भगवान। रब नॉर्मली उर्दू का वर्ड है, उर्दू का शब्द है, पर हम हिंदी में भी कई जगह पर इसको इस्तेमाल करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर लिया रब। रब का मतलब भगवान, ठीक है। तो ये सारे इस तरह से वर्ड थे, टू लेटर वर्ड्स या फिर दो वर्ण वाले शब्द, जिसको हमें प्रैक्टिस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ज़रूरत है, जिससे हमारा प्रोनाउंसिएशन क्लियर होगा और आगे जब बड़े वर्ड्स आएंगे तो हमें उसे पढ़ने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो इसको क्या करना है कि थ्री थ्री टाइम्स मिनिमम लिखना है। ओके, किस तरह से, इस तरह से नोटबुक में आप लाइन बना सकते हैं और थ्री थ्री टाइम्स इसको लिखिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए। अच्छी हैंड राइटिंग करनी है, सुंदर हैंड राइटिंग में कर, लिखना है। इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको हिंदी लिखने में थोड़ा समय लगता है, क्योंकि क्या होता है कि इसमें लाइन देनी पड़ती है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे थ ल थल लिखा, यहाँ लाइन देनी है, ठीक है। तो ये लाइन देने में भी थोड़ा समय लगता है, लाइन ड्रॉ करना है ऊपर, फिर जो लेटर्स होते हैं कभी इंग्लिश मीडियम में कर्सिव में भी लोग बच्चे लिखते हैं, और क्योंकि इंग्लिश मीडियम में सारा का सारा कुछ इंग्लिश में ही होता है, इंग्लिश सब्जेक्ट या फिर ईवीएस का सब्जेक्ट है या फिर मैथ्स में भी अगर उनको कुछ लिखना है वर्ड्स में तो वो सब इंग्लिश में लिखते हैं, इसलिए उनकी राइटिंग उसमें फास्ट हो जाती है। पर हिंदी में क्या होता है कि वो उनकी राइटिंग फास्ट इसलिए नहीं हो पाती क्योंकि हिंदी अकेला एक सब्जेक्ट होता है, ठीक है, उसका पीरियड कभी-कभी आता है।
वीक में हार्डली फाइव पीरियड्स होते हैं, तो वो बच्चों को इसमें हिंदी में लिखने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो if they are getting problem so kindly support them, okay. उनको प्रैक्टिस करवाइए, प्रैक्टिस से ही परफेक्शन आएगा और उनको इंटरेस्ट जागेगा। कई बार हिंदी में इंटरेस्ट नहीं भी आता है बच्चों को, उसका भी सबसे बड़ा रीज़न यही है कि इंग्लिश मीडियम में सारे सब्जेक्ट इंग्लिश में ही पढ़ने होते हैं और हिंदी सिर्फ एक अकेला सब्जेक्ट रह जाता है, इस कारण से बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लम आती है। So kindly make practice, do practice for it. तो ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग की और राइटिंग की प्रैक्टिस करने से ये ईजी हो जाएगा। Okay, so thank you for watching this video. Let us meet in next video.